आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, प्रश्न है कवकमूल संयोजन पादपों के लिए उपयोगी होता है, कारण दिया है सभी कवक कनकमूल संयोजन नहीं कर दर्शाते हैं। आइए देखते हैं। जो कवकमूल होता है माइकोराइजा भी कहते हैं, ये जो है कवकों एवं उच्च पादपों की जड़ों की जड़ों के मध्य सहजीवी संबंध है। जो कवकमूल होती हैं उनकी जड़ें जो हैं वह प्रायः महीन कवक तंतुओं द्वारा ढकी रहती है, ढकी रहती है। जब कवक जो है पादप के जड़ों में वृद्धि करते हैं, उससे जो है पादप को कोई हानि नहीं होती है, क्योंकि जो है कवकमूल द्वारा जो है भूमि से भूमि से जल के साथ साथ जल, फास्फोरस, नाइट्रोजन आदि का जो है अवशोषण हो जाता है, जिससे जो है पादप को जो है पोषण मिलता है। तो इसलिए ये इसके लिए उपयोगी होता है। लेकिन जो है सारे कवक जो होते हैं वह कवकमूल संयोजन नहीं दर्शाते हैं। जैसे कि एक फफूंद होती है, उसका नाम है भुरभुरी कवक। ये कवक क्या करता है, पत्तियों के निचले सतह पर सफेद सफेद धूल जैसे धब्बे होते हैं। जो सफेद धूल होते हैं उसके कारण जो है क्लोरोप्लास्ट जो है उसका विकास नहीं हो पाता और जो है ये सफेद धूल जो है धीरे धीरे काला हो जाता है और जो है पत्ते जो है अपना पोषण तत्व खो देते हैं।
तो ये इसको हानि पहुंचाते हैं। तो इसीलिए सभी जो कवक जो है वो कवकमूल संयोजन नहीं दर्शाते हैं। तो आइए प्रश्न देखते हैं। प्रश्न दिया कथन, कवकमूल संयोजन पादपों के लिए उपयोगी होता है तो ये सही हो जाएगा। कारण दिया सभी कवक कनकमूल संयोजन नहीं दर्शाते तो यही सही हो जाएगा, क्योंकि कुछ तो हानि भी पहुंचाते हैं, इसलिए ये सही हो जाएगा। हमारा जो कथन है और कारण दोनों सही होगा, लेकिन इसका स्पष्टीकरण जो है वह सही नहीं होगा, विकल्प दूसरा सही हो जाएगा। आशा करते हैं इस प्रश्न का उत्तर आपको स्पष्ट हो गया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।